हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और इस वीडियो में हम लेकर आए हैं SSC GK से जुड़े कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके एग्जाम्स में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। आज का सबसे पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय सुरक्षा अकादमी कहाँ है? राष्ट्रीय सुरक्षा अकादमी जो स्थित है ये स्थित है खड़गवासला में। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। Netaji Subhash Chandra Bose institute of sports कहाँ है? Netaji Subhash Chandra Bose institute of sport ये स्थित है कोलकाता में, ये स्थित है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? सरदार सरोवर परियोजना स्थित है नर्मदा नदी पर। पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन है? पोस्ट ऑफिस जो लिखी गई थी, लिखी गई थी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र में मिलाने वाली नहर है। बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र में मिलाने वाली जो नहर है उसका नाम है किल नहर। ये नहर बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाती है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी अपने मुहाने पर कोई डेल्टा नहीं बनाती? वो नदी जो अपने मुहाने पर कोई डेल्टा नहीं बनाती उस नदी का नाम है ताप्ती नदी। श्रीनगर किस नदी के किनारे पर स्थित है? श्रीनगर जो स्थित है ये स्थित है झेलम नदी के किनारे। सोमपेंस कहाँ के आदिवासी लोग हैं? सोमपेंस की अगर बात की जाए तो ये है लक्षद्वीप के आदिवासी। देश में प्रथम विद्युत रेलवे चलाई गई। देश में प्रथम विद्युत रेलवे जो चलाई गई ये चलाई गई थी 1925 में। जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किसका सबसे कम आबादी घनत्व है? जनगणना 2011 के अनुसार जिसका सबसे कम आबादी घनत्व है वो है अरुणाचल प्रदेश। मनुष्य के शरीर में कितना लीटर रुधिर होता है? रुधिर का मतलब होता है ब्लड। कितना लीटर ब्लड मनुष्य के शरीर में पाया जाता है? तो वो पाया जाता है 6 लीटर। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया था फैराडे द्वारा। न्यूरॉन इकाई है, न्यूरॉन एक इकाई है संयोजी ऊतक की। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? ब्लैक होल सिद्धांत की खोज की गई थी एस चंद्रशेखर द्वारा। पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की? पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना की गई थी वल्लभाचार्य के द्वारा। पंजाब के हिंदू शासी राजवंश को किसने स्थापित किया? पंजाब का जो हिंदू शासी राजवंश है इसको स्थापित किया था महिपाल के द्वारा, इसको स्थापित किया गया था। दिल्ली की सल्तनत को मुख्य बाहरी खतरा था। दिल्ली की जो सल्तनत थी उसको मुख्य बाहरी खतरा था, मुगलों से नहीं था, अफगानों से भी नहीं था, ईरानियों से भी नहीं था। तो यहाँ पर इनमें से कोई नहीं ऑप्शन अपना सही होगा। निम्नलिखित में से कौन गांधीवादी विचारधारा के अग्रणी प्रतिपादक थे? गांधीवादी विचारधारा के अग्रणी प्रतिपादक थे विनोबा भावे। मगध में शाही मौर्य के ठीक बाद उत्तराधिकारी कौन थे?
मगध में शाही मौर्य के ठीक बाद उत्तराधिकारी बने थे शुंग। महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया? महावीर और बुद्ध ने उपदेश दिया था बिंबिसार के शासनकाल में। जहांगीर महल कहाँ पर स्थित है? ये जो जहांगीर महल है ये स्थित है आगरा किले में। इसके बाद है सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। सारनाथ में बुद्ध ने जो प्रथम प्रवचन दिया था वो कहलाता है धर्मचक्र प्रवर्तन। पांड्यों का राजनीतिक एवं सांस्कृतिक केंद्र था। पांड्यों का राजनीतिक एवं सांस्कृतिक केंद्र था मदुरई। वह सही क्रम क्या है जिसमें निम्नलिखित ने भारत पर आक्रमण किया? हूण, कुषाण, आर्य और यूनानी। इनमें से सबसे पहले किसने भारत पर आक्रमण किया था? उस क्रम के अनुसार अगर अपन जमाएं तो सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था आर्यों ने, आर्यों के बाद यूनानियों ने, यूनानियों के बाद कुषाणों ने और कुषाणों के बाद हूणों ने। तो थ्री फोर टू वन यहाँ पर हो जाएगा और जो सेकंड ऑप्शन इसमें दिया हुआ है वो अपना इसमें सही होगा। इसके बाद है ट्वेंटी फाइव प्रश्न है। ट्वेंटी फिफ्थ, हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी? हिंदू विधि पर एक पुस्तक है जिसका नाम है मिताक्षरा, ये लिखी थी विज्ञानेश्वर ने। किसके परिणाम स्वरूप पांचवी शताब्दी ईस्वी में गुप्त साम्राज्य का पतन हुआ? गुप्त साम्राज्य का पतन हुआ था हूण आक्रमण के परिणाम स्वरूप। बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? बंगाल का प्राचीन नाम था गौड़। अहिल्याबाई रानी थी। अहिल्याबाई जो रानी थी ये रानी थी ग्वालियर की। फर्स्ट ऑप्शन इसमें अपना सही है। मुरिश यात्री इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? मुरिश यात्री इब्न बतूता भारत आया था मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष चिन्ह बतलाते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष चिन्ह बतलाते हैं व्यापार को। महाबलीपुरम मंदिर किस राजवंश के बादशाह द्वारा बनवाए गए? महाबलीपुरम जो मंदिर है ये जिस राजवंश के बादशाह द्वारा बनवाए गए थे वो बादशाह था पल्लव राजवंश से संबंधित। कोलकाता में आगरा के मध्य टेलीग्राफ लाइन खोली गई। कोलकाता में आगरा के मध्य एक टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी और ये खोली गई थी 1852 में। रेडियोधर्मी तत्व किस जिसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है? रेडियोधर्मी तत्व जिसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है वो है थोरियम। फोटोग्राफी में उपयोग किया गया प्रकाश संवेदी यौगिक है। ये यौगिक है सिल्वर ब्रोमाइड। मेथेनॉल को किस नाम से भी जाना जाता है? मेथेनॉल को वुड अल्कोहल के नाम से जाना जाता है। रक्त का पीएच होता है, रक्त का जो पीएच मान होता है वो होता है 7.4। निम्न में एक प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण नहीं है। प्राकृतिक बहुलक का जो उदाहरण नहीं है वो है नायलॉन। अम्लराज मिश्रण होता है। अम्लराज जो मिश्रण होता है वो होता है three H C L plus one H N O three, ये होता है अम्लराज।
नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है। नाभिकीय रिएक्टर में जो ऊर्जा उत्पन्न होती है ये होती है नियंत्रित विखंडन द्वारा। भारत में प्रतिवर्ष 28 फरवरी को विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ये ये किस वैज्ञानिक की कृति से सहचरित है? ये जो सहचरित है उस वैज्ञानिक का नाम है सीवी रमन। 28 फरवरी को ये मनाया जाता है हर वर्ष। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है? अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है लद्दाख, जम्मू कश्मीर। पंजाब में 1919 ईस्वी में हुए अत्याचार के विरुद्ध ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदत्त नाइटहुड का खिताब किस प्रसिद्ध भारतीय ने लौटा दिया था? नाइटहुड का खिताब दिया गया था, उनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर, जो उन्होंने लौटा दिया था। धर्म, नस्ल, जाति, लिंग अथवा जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को किस अनुच्छेद के तहत निषेध किया गया? धर्म, नस्ल हो, जाति हो, लिंग हो या जन्म स्थान हो, इसके आधार पर जो भेदभाव किया जाता है ये निषेध किया गया था अनुच्छेद 15 के तहत। भारत के संविधान सभा की जब 31 अक्टूबर 1947 को बैठक हुई तो इसकी घटी हुई सदस्य संख्या कितनी थी? इसकी घटी हुई सदस्य संख्या थी 299। भारत में वित्तीय घाटे का मौद्रीकरण प्राप्त किया जाता है। भारत में वित्तीय घाटे का मौद्रीकरण प्राप्त किया जाता है सरकार द्वारा ऋण लेकर। बाजार में बिक रहे 18 कैरेट सोने में होता है। बाजार में जो बिक रहा है 18 कैरेट सोना है इसमें होता है 18 अंश सोना और 6 अंश अन्य धातु। निम्नलिखित राज्यों में किस भारतीय राज्य का सबसे कम कुल वन आच्छादित क्षेत्र है? सबसे कम कुल वन आच्छादित क्षेत्र जो है वो है हरियाणा में। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। जनसंख्या का जो अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं डेमोग्राफी। SAIL का इस्पात संयंत्र कर्नाटक में कहाँ स्थित है? SAIL cell इसको बोला जाता है और इसका इस्पात संयंत्र कर्नाटक में जो स्थित है ये स्थित है भद्रावती में। अडियार किस राज्य के शासक थे? अडियार शासक थे विजयनगर के। दास प्रथा के उन्मूलन का श्रेय किस गवर्नर जनरल को दिया जाता है? दास प्रथा के उन्मूलन का श्रेय दिया जाता है बेंटिक को। केनान पद किस खेल के संदर्भ में प्रयुक्त होता है? केनान पद प्रयुक्त होता है बिलियर्ड्स के संबंध में। ब्लैक पैगोडा निम्नलिखित किस स्थान में अवस्थित है? ब्लैक पैगोडा जो अवस्थित है ये अवस्थित है कोणार्क में। चंद्र ग्रहण किस दिन घटित होता है? चंद्र ग्रहण घटित होता है पूर्णमासी के दिन। राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होता है? राज्यसभा का जो पदेन सभापति होता है वो होता है उपराष्ट्रपति। नाइट्रोजन यौगिकीकरण के लिए निम्नांकित कौन सी फसल सहायक होती है? नाइट्रोजन यौगिकीकरण के लिए जो फसल सहायक होती है वो फसल होती है बीन्स। द हेग नीदरलैंड स्थित अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं?
ये एक न्यायालय है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है। इसमें न्यायाधीशों की जो संख्या होती है वो होती है पंद्रह। निम्नलिखित किस नगर को भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है? वो नगर जिसे भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है उस नगर का नाम है बेंगलुरु। भारत के अत्यंत उपयुक्त पारंपरिक ऊर्जा स्रोत किसे माना जाता है? भारत के अत्यंत उपयुक्त पारंपरिक ऊर्जा स्रोत माना जाता है अपारंपरिक, यहाँ पर लिखा हुआ है तो अपारंपरिक बताएंगे अपन, और ये माना जाता है नाभिकीय ऊर्जा को। कंप्यूटर में प्रयुक्त आईसी चिप सामान्यतः किसके बने होते हैं? कंप्यूटर में प्रयुक्त जो आईसी चिप होती है ये सामान्यतः बनी होती है सिलिकॉन से। यक्षगान किस राज्य का प्रसिद्ध नाट्य है? यक्षगान जो प्रसिद्ध नाट्य है ये है कर्नाटका का। कौन सा नगर संतरे के लिए मशहूर है? वो नगर जो संतरे के लिए मशहूर है वो है नागपुर। जेम्स बॉन्ड से जेम्स बॉन्ड डैश से बनाया गया पात्र है। जेम्स बॉन्ड जो पात्र है ये बनाया गया था इयान फ्लेमिंग से। भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन है? भारत के प्रथम फील्ड मार्शल है S H F J Manekshaw. Bharat के व्यापार प्रारंभ करने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? भारत से जो व्यापार प्रारंभ करने वाले प्रथम यूरोपीय थे उनका नाम है वो थे पुर्तगाली। सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा की मांग कहाँ पर हुए अधिवेशन में रखी गई थी? ये जो मांग रखी गई थी ये रखी गई थी फैजपुर में हुए अधिवेशन में। वायुमंडल की निम्न, निम्नतम परत कहलाती है। वायुमंडल की जो निम्नतम परत होती है उसे शोभमंडल कहा जाता है। जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया? जामा मस्जिद का निर्माण किया था शाहजहां ने। हाइग्रोमीटर किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? हाइग्रोमीटर जो है ये प्रयोग में लाया जाता है अपेक्षिक आर्द्रता को मापने के लिए। यूएन सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य हैं? यूएन सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या है पांच। चांद बीबी जिसने बिरार को अकबर को सौंपा कहाँ की शासक थी? चांद बीबी जो शासक थी ये शासक थी अहमदनगर की। निम्नलिखित में कौन सी पंचवर्षीय योजना में सबसे अधिक विकास दर पाई गई? वो पंचवर्षीय योजना जिसमें सबसे अधिक विकास दर पाई गई वो पंचवर्षीय योजना थी नवी पंचवर्षीय योजना। मैग्ना कार्टा किसके शासक में हस्ताक्षर हुआ था? मैग्ना कार्टा जो हस्ताक्षर हुआ था ये हुआ था जॉन द्वितीय के शासन में। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था 1576 में। हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा था? हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर था थानेश्वर। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ है?
एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है इसका मुख्यालय है मनीला में। निम्नलिखित में कौन से देश की सबसे लंबे अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा भारत से जुड़ी है? तो इसकी सबसे लंबे अंतर्राष्ट्रीय रेखा सीमा जुड़ी है बांग्लादेश से। आंखों को स्वस्थ रखने के लिए कौन सा विटामिन सहायक है? आंखों को स्वस्थ रखने के लिए सहायक विटामिन होता है विटामिन ए। अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस कमेटी का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस कमेटी जो है इसका मुख्यालय है जिनेवा में। तो दोस्तों इस एसएससी जीके से जुड़े इस वीडियो में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें। And thank you so much, thanks for watching.